जब मैंने सवाल पूछा तो उन्होंने जबरन पुलिस को आगे कर कर हम लोगों को उन्होंने जेल में डालने का काम किया। सात दिनों तक हम लोग सुद्धोवाला जेल में रहे और तमाम तमाम किस्म की प्रताड़नाएं उनके माध्यम से इस आवाज़ को, इस विरोध की आवाज़ को दबाने का काम उनने किया।
नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशी और आप देख रहे हैं The Lallantop. The Lallantop की टीम Uttarakhand Election coverage पर निकली हुई है। आज हम पहुंच चुके हैं, आध्यात्मिक नगरी कहा जाता है Rishikesh में, त्रिवेणी घाट पर खड़े हुए हैं और साथ में है हमारे युवा प्रत्याशी जो इस बार यहाँ से विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं, Kanak Dhanai जी। बहुत बहुत स्वागत है कनक जी आपका Lallantop में।
Thank you, thank you team Lallantop का बहुत बहुत आभार।
आ, कनक जी युवा प्रत्याशी, जैसा कि हमने अभी बताया, सबसे पहले तो यही पूछना चाहेंगे, क्या चीज़, क्या वो ऐसा फैक्टर रहा, क्या वो ऐसा मेन चीज़ रही जिसने आपको इंस्पायर किया कि आप ये चुनाव कॉन्टेस्ट करें, और जिस तरह से आपके पास पूरा समर्थन यहाँ पर देखा जा रहा है, तो युवाओं को भी आपने बहुत अपने साथ लिया है, तो क्या वजह रही, प्रमुख वजह इसकी आप हमें थोड़ा बताइए।
देखिए, एक बहुत बड़ा वॉइड था पॉलिसीज़ और प्रैक्टिकलिटी में, बहुत बड़ा एक विभेद पैदा हो चुका था, जिसमें हमारा पूर्ण रूप से प्रयास था कि हम एक सेतु का काम करें, एक ब्रिज का काम करें। पॉलिसी पैरालिसिस इंडिया में आप देखेंगे, मैक्रो लेवल पर, इंडिया लेवल पर, यूनियन लेवल पर तो है, हैं माइक्रो लेवल पर और स्टेट लेवल पर आप जो पॉलिसीज जो एग्जीक्यूट होती हैं, और बहुत सारी पॉलिसीज तो बनती ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट ऑर्डर्स होते हैं, शासनादेश होते हैं। तो एक पब्लिक पॉलिसी का स्टूडेंट रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं ये पीड़ा थी कि किस तरीके से हम लोग एक समान रूपता के साथ कि जिस कल्चर में, जिस एनवायरनमेंट में, जिस इकोसिस्टम में नेताओं की आवश्यकता ना पड़े। अगर आपको थाने के अंदर भी जाना है तो आपको भैया जी और नेताजी को ले जाने की आवश्यकता ना पड़े। इस हिसाब से हम लोग रिफॉर्म्स करें। आज लड़ाई इस बात की, इस बात की नहीं है कि आपका नेता बन गया और आप तो सुखी हैं, पर जो हार गया उन लोगों की अभिव्यक्ति का क्या, उन लोगों की वेंटिलेशन का क्या कि वो अपने मुद्दे कैसे उठाएंगे। तो आज लड़ाई इस बात की थी, इस चीज़ को एक यूनिफॉर्मिटी के साथ, एक पॉलिसी पैरालिसिस जो आज Uttarakhand में मुझे लगता है, है तो पूरे भारत में ही है, ब्यूरोक्रेसी बहुत ज़्यादा हावी हो चुकी है, पर Uttarakhand की मैं अगर बात करूँ तो ये मकसद था, हमने अपनी यात्रा जन आंदोलनों से शुरू करी। उस जन आंदोलन की यात्रा में हम लोगों को लगभग चार पाँच मुकदमे मेरे ऊपर हुए, तीन बार अरेस्टिंग हुई और एक बार सात दिन की मैं जेल में भी रहा। ये पूरा पूरा पिछले तीन चार सालों में हुआ है, जब हम जन समस्याओं को लेकर सड़कों पर उतरे। तो जब हमें देखा, हमने समझा कि वास्तविकता जो है जन आंदोलनों के मंच से पूर्ण नहीं हो सकती, तो हमने ये फैसला लिया कि हम लोग लोगों की आवाज़ बनकर सदन में, तब चाहे प्राइवेट मेंबर बिल के माध्यम से हो, गवर्नमेंट में सपोर्ट करने के माध्यम से, उस तरीके से हम लोग कहीं ना कहीं जो कुछ चीज़ें हमने सोची हुई हैं रिफॉर्म्स के माध्यम से, उन चीज़ों पर हम शुरुआती समय में हम लोग शुरुआत करेंगे। और यही मकसद, यही एजेंडा हमारा था।
जी,
तो यही चीज़ थी जो
जिस तरह से हम देखते हैं पूरी जो पावर पॉलिटिक्स है हमारी, हम दो मेजर पार्टीज़ का बड़ा जिक्र सुनते आ रहे हैं, जितनी हमने लोगों से बात करी, एक निर्दलीय या फिर एक रीजनल जो पार्टी है आपकी Uttarakhand एकता पार्टी है, जन एकता पार्टी, तो उस क्या सिग्निफिकेंस रह सकता है? मतलब जितना पावर पॉलिटिक्स का खेल बाहर चलता है, as a as a regional candidate आपको कितना सिग्निफिकेंस इस चीज़ का दिखाई देता है और कैसे आप सोचते हैं कि आप इसमें एक स्ट्रेंथ के साथ आगे बढ़ पाएंगे?
देखिए, दो चीज़ें हैं और आपका जो परसेप्शन है ना वो बहुत मायने रखता है। एक वैक्यूम है तो आप वहाँ जाएंगे नहीं ये सोचकर कि यहाँ कुछ नहीं आने वाला, और एक बात यह है कि वैक्यूम है तो आप देखते हैं कि अपॉर्चुनिटी भी है, मतलब एक कंड्यूसिव मैदान है, एक कंड्यूसिव फील्ड है जहां पर आपको लगता है कि वैक्यूम को आप, उस वॉइड को आप फिल कर सकते हैं। तो मुझे लगता है एक चीज़, इसका जवाब तो मैंने इस माध्यम से दिया कि वो जो वॉइड है उसको फिल करने का काम स्टेट में हम करेंगे। दूसरी बात, ऐसा कोई राज्य नहीं है जिसके पास अपना क्षेत्रीय दल ना हो। तमिलनाडु चल जाइए, डीएमके, एआईडीएमके, शिरोमणि अकाली दल पंजाब में, शिवसेना मनसे महाराष्ट्र में, सपा बासपा उत्तर प्रदेश में, दिल्ली में आम आदमी पार्टी। एक उत्तराखंडी एक ऐसा राज्य है जिसके पास अपना कोई तीसरा मोर्चा नहीं है, थर्ड फ्रंट नहीं है, क्षेत्रीय मोर्चा नहीं है। तो प्रयास है और इस प्रयास में भविष्य में क्या होता है ये तो शायद ही कोई बता सकता है, पर प्रयास करना मनुज का धर्म है और उस धर्म में हम लोग खरे उतर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, हाथ पांव चला रहे हैं, अपना प्रचार कर रहे हैं, अपनी कैंपेन चला रहे हैं। और आप लोग मीडिया जगत के लोग, Lallantop एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, मैं निजी रूप से बहुत बड़ा मुरीद हूँ आपके। लगभग लगभग जितने भी शोज़ एपिसोड हैं महामुहिम से लेकर हर एक शो को मैंने बड़ी बारीकी से देखा है और आज से नहीं, कॉलेज के दिनों से मैं लगभग आपके चैनल को, आपका जो ऑफिस है नोएडा में, हर तरीके से मैं आप लोगों को फॉलो करता हूँ। और बहुत अच्छी पत्रकारिता, नए सिरे से मोबाइल पत्रकारिता से शुरू किया था, अब तो ट्रेडिशनल उस पर आ चुके हैं, पर बहुत सुंदर है, मैं बड़ा मुरीद हूँ आपके चैनल का।
डेवलपमेंट हम भी कर रहे हैं ट्रेडिशनल।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपने अभी बताया आप पे मुकदमे दर्ज हो चुके हैं, चार मुकदमे दर्ज हुए, क्या वो पूरा मसला रहा कि अभी हम यहाँ सुन रहे थे कि आपने चौदह साल चौदह सवाल वाला कुछ कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित किया गया था और उसके बाद ये पूरी कहानी हुई, तो क्या मेन मुद्दा था, क्या चीज़ें हुई, थोड़ा सा हमा, हमारी जनता को बताइए।
देखिए, चौदह साल चौदह सवाल एक कैंपेन था जिसमें जो स्थानीय विधायक जी थे, पिछले साल जब उनको चौदह साल पूरे हो गए, हमने खाली चौदह बड़े सवाल उनसे पूछे। हमने कहा आप अपना रिपोर्ट कार्ड हमें दीजिए कि उन चौदह सालों में अगर आप एक एक काम भी करते तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक एक ग्रेजुअल जो प्रोसेस है उसके तहत हम कुछ ना कुछ एक बड़ा बदलाव, रातों रात तो नहीं आ सकता, एक साल में भी नहीं आ सकता, पर मुझे लगता है चौदह साल एक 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 सफिशिएंट टाइम है। उस चौदह साल में क्या नहीं हो पाया वो मैंने सवाल पूछा। जब मैंने सवाल पूछा तो उन्होंने जबरन पुलिस को आगे कर कर हम लोगों को उन्होंने जेल में डालने का काम किया। सात दिनों तक हम लोग सुद्धोवाला जेल में रहे और तमाम तमाम किस्म की प्रताड़नाएं उनके माध्यम से इस आवाज़ को, इस विरोध की आवाज़ को दबाने का काम उनने किया। तो चौदह साल चौदह सवाल में हमने कुछ भी पर्सनल नहीं पूछा था, क्षेत्र से संबंधित मुद्दे थे। जैसा बात आपने अध्यात्म की कही, हमने कहा कि Rishikesh जब योग नगरी है तो यहाँ के एकमात्र स्नातक स्नातकोत्तर महाविद्यालय में योगा का विषय क्यों नहीं है, अर्थात अंडर ग्रेजुएशन में Rishikesh के अंदर योगा का सब्जेक्ट नहीं है। ये बहुत बड़ा वॉइड है, बहुत बड़ी विफलता है। हम लोग आज भी मजबूर हैं प्राइवेट में जाने के लिए। अगर योगा किसी को पढ़ना होगा, कोई विपासना मुंबई जाता है, कोई बिहार जाता है, कोई ऑनलाइन पढ़ता है। तो आज ये स्थिति है, योग नगरी बोर्ड में नाम लिखने से मुझे नहीं लगता कि वो कार्य सार्थक होता है। आपको उसमें कहीं ना कहीं एक्ट करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा और उसको समझाना भी पड़ेगा और वो माहौल बनाना पड़ेगा कि लोग आएँ, योग करें, योग सीखें। अपने तटों को उतना डेवलप करना पड़ेगा कि अगर कोई सुबह सुबह चिंतन करना चाहता है, मंथन करना चाहता है, ध्यान करना चाहता है, तो उसको ऐसा माहौल मिले। पर आज आप देखें इन घाटों की स्थिति।
जी, एक और मुद्दा सबसे बड़ा यहाँ पर जिसके बारे में हम अभी बात भी कर रहे थे, AIIMS Rishikesh premier medical institute है, यहाँ पर स्थापित हुआ, लेकिन तमाम समस्याएं उसकी सुनने को मिलती हैं, खबरें आती हैं। क्या आपने भी उसके जन आंदोलन जिसके बारे में आप बात कर रहे थे, हमें उसके बारे में भी थोड़ा सा बताइए और क्या-क्या आप स्टेप लेना चाहते हैं ताकि वहाँ जो सारी सुविधाएं हैं वो ढंग से मुहैया हो सके। जैसा आपने कहा था कि नेताजी को ले जाना ना पड़े या किसी और का कुछ सोर्स, इस तरह की चीज़ें ना हो, एक एक फ्लुएंट सिस्टम वहाँ पर चल सके, क्या करना चाहेंगे?
देखिए, जब एम्स यहाँ पर खुला था तो एक प्रॉमिस हमारे लोगों को किया गया था कि state of the art facility हमें मिलेगी, पर खाली एक संगमरमर की बिल्डिंग बनाना और उसके बाहर से गिलास फिनिशिंग देना मुझे लगता है ये काफ़ी नहीं है। जब तक आप जनता की ज़रूरतों को केटर नहीं करते हैं वो इंफ्रास्ट्रक्चर पूर्ण रूप से बेकार है। और हमने जब ये आवाज़ उठाने का काम किया, क्योंकि वहाँ पर दो चीज़ें अस्पताल से हम लोग अपेक्षा रखते हैं, एक रोजगार और एक उपचार। रोजगार क्योंकि एक बहुत बड़ा एक मैन पावर की वहाँ पर आवश्यकता है, लगभग दो तीन हज़ार लोगों की वहाँ पर आवश्यकता है। पर आज ये स्थिति है कि अगर सिक्योरिटी गार्ड में अगर आपको एम्स के अंदर नौकरी चाहिए तो पचास हज़ार रुपये की वो दलाली मांगते हैं, दो ढाई लाख रुपए वो अटेंडेंट की मांगते हैं और चौदह से पंद्रह लाख रुपए भारत सरकार द्वारा जो एक पक्की नौकरी होती है जिसमें आपको अंदर स्थान मिलेगा, घर मिलेगा, आवास मिलेगा, सुविधाएं मिलेंगी, उसके वो मांगते हैं। इस प्रथा के खिलाफ हम लोग लड़े। अट्ठानवे लोगों को ले ऑफ कर दिया गया था विदाउट एनी नोटिस, उनको टर्मिनेट किया गया था। उनकी लड़ाई लड़ने के लिए जब हम लोग एम्स गए तो एम्स ने पुलिस को आगे किया, उनके साथ हमारी मुठभेड़ हुई। हमने उनसे पूछा कि आप क्यों पार्टी बनते हैं, पार्टी यहाँ पर एम्स है, आप लॉ एंड ऑर्डर देखिए। लॉ एंड ऑर्डर देखने की बजाय पुलिस ने एम्स का पूरा पूरा साथ दिया। बड़ा संस्थान है, हम समझते हैं भारत सरकार और राज्य सरकार का सामंजस्य बिठाने का काम वहां पर पुलिस ने करा, पर आवश्यकता थी तो मुझे लगता है जनता और एम्स के बीच में सेतु बनने का काम उस दिन पुलिस को करना चाहिए था। और उसके तहत भी हमारे ऊपर लगभग तीन चार धाराएं उन्होंने कोविड प्रोटोकॉल से लेकर तोड़फोड़ से लेकर और जो पब्लिक न्यूसेंस से लेकर बहुत सारी धाराओं में उन्होंने हमारे ऊपर केस किया, सम्मन आया, अभी जाना भी पड़ेगा। तो इस तरीके से बड़े-बड़े संस्थान जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो दबाने का काम करते हैं आम जनता की आवाज़ को। और सबसे बड़ी बात, जितने वो 98 लोग थे उनसे तीस हज़ार रुपये लिया हुआ था। तीस हज़ार रुपये 98 लोगों से, सीधा सीधा अर्थ है 30 लाख। और ये खाली एक कंपनी है ऐसी, और ऐसी तमाम कितनी कंपनी ऑपरेटिव है अंदर। हमारी लड़ाई उस बात की थी कि आप नौकरी दीजिए, आप अपने पैरामीटर सेट कीजिए, आप पैरामीटर सेट कीजिए, आप ये मत मापदंड रखिए कि जो पैसा देगा, जो आपकी जेबें गर्म करेगा उसको आप नौकरी पे रखेंगे। और उसके बाद भी जब उस जो प्रिंसिपल, जो, जो हमारा सेकंड पार्टी है, जो आउटसोर्सिंग एजेंसी है, जब उसका टेंडर खत्म हो जाता है वो लोग तीस हज़ार से भी हाथ धो देते हैं और तीस हज़ार में उनको आठ नौ हज़ार रुपये मिलती है। अर्थात एक साल अगर उन्होंने नौकरी करा और चार महीने की तनख्वाह उनकी ऐसे ही स्वाहा हो गई, ये अर्थ है इसका। तो इस बात की लड़ाई हमारी थी।
एक रोजगार का मुद्दा जो अभी आपने मेंशन भी किया, भारत में ही आप देख लीजिए तमाम आंदोलन, छात्र आंदोलन, तमाम चीज़ें हो रही है, रोजगार बहुत बड़ा मुद्दा है। हम भी तमाम लोगों से बात करते हुए आए हैं, हमने हरिद्वार में भी सुना जी, हमने रुड़की में भी सुना, लोग बेहद परेशान हैं। और Rishikesh में क्या स्टेटस है और चूंकि ये इतना बड़ा मुद्दा है, आप क्या स्टेप्स लेना चाहेंगे ताकि युवाओं को रोजगार मिले और सही तरीके से जो पूरा सिस्टम अभी सब कुछ हौच-पौच है, सारी चीज़ें कुछ नहीं हो पा रहा है, वैकेंसीज निकल रही है, नहीं भर पा रही है, तमाम मुद्दे हैं रोजगार को लेकर, आप कैसे उसमें सेतु जिसका आपने बनने की बात कही थी वहां कैसे आप बन सकते?
देखिए, रोजगार कोई एक कार्यकाल में नहीं पैदा हो सकता। इसका जो जेनेसिस है वो एजुकेशन है। उस एजुकेशन से जो एम्प्लॉयबिलिटी हम लोग पैदा करना चाहते हैं, मुझे लगता है इसका जेनेसिस वहाँ से है। रातों रात ये चीज़ें नहीं होने वाली। जब उस जेनेसिस में हम लोग वर्क करेंगे, काम करेंगे, एम्प्लॉयबिलिटी वाले सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे, जो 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 अपग्रेडेड सब्जेक्ट है, नए सब्जेक्ट है, मार्केट और इंडस्ट्री के हिसाब से वो सब्जेक्ट हैं, रिडंडेंट सब्जेक्ट नहीं है।
स्किल बेस्ड।
जब हम उनको पढ़ाएंगे, मुझे लगता है एम्प्लॉयबिलिटी तब जाकर हम लोग आगे बढ़ा सकते हैं। इसमें कुछ स्किल की चीज़ें हैं, छोटी मोटी चीज़ें हैं, ये सिखाने का काम मुझे लगता है जब तक संस्थान नहीं करेंगे। मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको देता हूँ। पंजाब का एक एरिया है, वहाँ पर कपड़ा मिले हैं, क्लोथिंग पूरा सेक्टर है। उस क्लोथिंग सेक्टर में और उस क्लोथिंग सेक्टर उस डिस्ट्रिक्ट में जो पॉलिटेक्निक और आईटीआई कॉलेजेस हैं, सिर्फ और सिर्फ उन इंडस्ट्रीज़ के हिसाब से कोर्सेज को टेलर किया जाता है ताकि रीजनल लेवल पर ही डिमांड और सप्लाई को मीट किया जाए। वैसे ही Uttarakhand की अगर हम बात करें, देहरादून जिले की बात करें, सेक्टर वाइज डिवाइड करते हुए साहसिक पर्यटन, आध्यात्मिक पर्यटन, नैसर्गिक पर्यटन, इन चीज़ों की चीज़ें हम सिखाएं। ये कोर्स आज तक हम लोग इंक्लूड नहीं कर पाए हैं। लोग लोग ऑनलाइन इन चीज़ों को पढ़ रहे हैं, लोग ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग, फोटोग्राफी और मेडिटेशन, योगा, ये सब चीज़ें सीख रहे हैं। लोग ऑनलाइन ओशो को सुन रहे हैं। तो ये चीज़ें जब तक हम लोग करिकुलम में नहीं लाएंगे, रीजनल लेवल पर, स्कूल लेवल पर नहीं हो सकता, मैं उस बात को स्वीकार करता हूँ, परंतु जो स्टेट लेवल पर जो स्टेट के इंस्टीट्यूशंस है, पॉलिटेक्निक, आईटीआई, कॉलेजेस, हम सिखाएं उनको टैली, हम सिखाएं उनको एक्सेल, हम सिखाएं उनको वेबसाइट डिज़ाइनिंग, जितने भी आज के हिसाब से करंट कोर्सेज हैं जिनकी मार्केट में वैल्यू है, डेटा एनालिसिस से लेकर जितनी भी चीज़ें आज मार्केट में होनी चाहिए, मुझे लगता है आज उन चीज़ों को समझाने की और पढ़ाने की ज़रूरत है और ऑप्शन देने की ज़रूरत है। नॉर्मल बीएससी, एमएससी, बीए करने से मुझे नहीं लगता कि एम्प्लॉयबिलिटी हम लोग जनरेट कर सकते हैं। एक नॉर्मल Rishikesh का बच्चा, उसका कंपटीशन दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज के बच्चे से है, उसके स्किल और एक पीजी कॉलेज के बच्चे के स्किल में आप अंतर देख लीजिए। हमें दुख होता है इस बात का। इस लड़के का कंपटीशन सेंट स्टीफन से है, इस लड़के का कंपटीशन श्री राम से है। तो आज जब तक हम उस इक्वेशन को, उस, उस धारणा को, उस अवधारणा को जब तक हम लोग समतल नहीं करेंगे, मुझे लगता है रातों रात बोलकर भी कुछ नहीं होगा। और एम्प्लॉयमेंट आप जितना मर्जी जनरेट कर लीजिए, स्किल यहाँ पर पैदा नहीं होगा तो बाहर से इंपोर्ट हो जाएगा। आप अगर हम कोई चीज़ खोल भी देते हैं यहाँ पर, वो इंपोर्ट करना पड़ेगा, अदर स्टेट से लोग आएंगे, माइग्रेट होकर लोग आएंगे। तो मुझे लगता है पहला जो फोकस है वो हम लोग अपने स्टेट इंस्टीट्यूशंस के स्किल डेवलपमेंट पर हम लोग उस पर फोकस करें और एक जो ट्रेडिशन है उसको हम कहीं ना कहीं वो करें।
पर्यटन की बात आपने की थी, टूरिज्म की बात यहाँ पर की थी। एक बहुत बड़ा सवाल आता है, जिस तरह से Rishikesh का कल्चरल सिग्निफिकेंस रहा है, आध्यात्मिक नगरी मैंने शुरुआत में ही बोला था। दूसरी बात आती है टूरिज्म की, यहाँ पे खबरें पढ़ते हैं, रिपोर्ट पढ़ते हैं, लोगों से बात की कि तमाम चीज़ें यहाँ पर ऐसी भी हो रही हैं कि टूरिज्म गंदगी फैलती है यहाँ पे, इकोलॉजिकल, अब चूंकि इतनी सारी चीज़ें लोग बाहर से आते हैं, बहुत बहुत शिकायतें आती हैं कि कैंपिंग साइट्स पे ये हो रहा है, वो हो रहा है। एक तो कल्चरल ट्रांसफॉर्मेशन का जो पूरा सिस्टम है, क्या कैसे अफेक्ट करता है जो यहाँ की जनता है उस पूरी चीज़ को, लोगों जो बाहर से लोग आ रहे हैं उनकी नज़रों में Rishikesh कैसा दिखता है, और टूरिज्म तो है लेकिन एक रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए क्या चीज़ें नहीं हो रही हैं और क्या आप करना चाहते हैं?
देखिए Rishikesh, मैं आपको अगर सरल शब्दों में कहूँ, rafting, camping, bungee bungee jumping, जितनी भी ये चीज़ें हैं, नाम Rishikesh का बिकता है, पर होती टिहरी और पौड़ी में है, वो डिस्ट्रिक्ट ही चेंज हो जाता है। नाम Rishikesh का जाएगा, आप तपोवन चल जाएं, होटल कॉरिडोर, नाम बिकेगा Rishikesh का, पर लोग और जो पर्यटक है उसका जो रेवेन्यू जनरेशन है वो अदर डिस्ट्रिक्ट का होता है। हम लोग एकदम बॉर्डर पर हैं और इस बॉर्डर में हम लोग लगभग यहाँ से दो किलोमीटर के बाद एरिया ख़त्म हो जाता है, पर जो असल कैंपिंग राफ्टिंग होती है वो वहाँ से होती है जहाँ से गंगा जी एकदम स्टीपली नीचे आती हैं। तो पहली बात हमारा फोकस है कि पहले हम एक ऐसा सर्किट डेवलप करें जिससे टूरिस्ट कम से कम डेढ़ दिन तक तो यहाँ रुके, डेढ़ दिन तक। और उस डेढ़ दिन तक रोकने का जो जेनेसिस है, जो सबस्ट्रेटम है, वो शराब ना हो, वो कुछ बेसिक चीज़ें हो जिससे हम वास्तव में कुछ सब्सटैंशियल दे सकें लोगों को। वो ये ना हो कि सिर्फ पिकनिक मनाना है, आइसोलेशन में रहना है और वो काफ़ी है। कुछ सीख कर जाए, कुछ ऐसे ए, कुछ एक्टिविटीज़ एक्सपीरियंस, हाँ, कुछ ऐसा अनुभव वो यहाँ से लेकर जाए कि उसको लगे कि Uttarakhand आया था, फिर से जाने की ज़रूरत है।
एक्सपीरियंशियल टूर।
तो इस चीज़ पे अभी हम लोग भी मंथन कर रहे हैं। और दूसरी बात, आपने जो सस्टेनेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म की बात करी, ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है, मैं एक उदाहरण, जब हम लोग ट्रैकिंग पे जाते हैं, जितने भी यहाँ पर ट्रैक हैं, मीडोज़ हैं, बुग्याल हैं, उस पर क्या होता है कि जितने भी हमारे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग हैं, ये पूरा एक चेकलिस्ट बनाते हैं कि आपके पास क्या-क्या है। उस चीज़ के रैपर आपको नीचे लाने होते हैं। जब आप नंदा राजजात यात्रा करते हैं तो अगर आप दस टॉफ़ीज़ ले गए हैं तो उस दस टॉफ़ी के रैपर जब आप नीचे आते हैं ट्रैक से तो वो मांगते हैं, इतना माइन्यूट, ताकि वो, क्योंकि वो वहाँ पर फूलों की घाटी है, वैली ऑफ फ्लावर है, ताकि वो इकोलॉजी डिस्टर्ब ना हो प्लास्टिक से। तो इस मॉडल पे अगर हम लोग सोचें, हर जगह तो ये करना संभव नहीं है, पर कुछ सेलेक्टिव ग्रीन जोन्स, स्पेशली जो नदी के किनारे हैं, कुछ हम उसमें मेन एंट्रीज बनाएं जहाँ से ही एंट्री होगी, क्योंकि मल्टीपल एंट्रीज में मल्टीपल चेक एंड बैलेंस का सिस्टम करना बहुत ज़्यादा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसमें मैन पावर इंक्लूड होता है। पर अगर कुछ स्पॉट हम बनाएं और वही एंट्री और वही एग्जिट हो, तो मुझे लगता है हम कहीं ना कहीं इस मुहिम को आगे ले जा सकते हैं, आगे बढ़ा सकते हैं। बाकी जो लिटरिंग वाली बात है, वो, वो जो लिटर हम लोग करते हैं वो हमारे कल्चर में है। उस कल्चर को सुधारने के लिए कोई भी नेता आ जाए, बहुत ज़्यादा हम कुछ कर नहीं सकते। हम ज़्यादा से ज़्यादा रेगुलर सफाई कर सकते हैं, सैनिटेशन की व्यवस्था रख सकते हैं, परंतु जो एक कल्चर है, आज ज़रूरत है उस कल्चर को चेंज करने की। हम लोग इस भावना में रहें कि चलती गाड़ी से कोई रैपर ना फेंकें, गाड़ी के डैशबोर्ड में रख दें, अपनी मैट में रख लें, तो ये कल्चर जब तक पैदा नहीं होगा। और मुझे लगता है कल्चर ही एक ऐसी चीज़ है जो, जो पॉलिसी से भी बड़ा होता है, जो नीतियों से बड़ा होता है, जो शासन के अंदर, जो सदन के अंदर जो स्टैच्यूट्स पास होते हैं उनसे बड़ा होता है। तो
बहुत बहुत शुक्रिया Kanak Dhanai जी, जिनका, जिनसे अभी हमने बात की Rishikesh के जो लोकल मुद्दे हैं और जो ओवरऑल एक पॉलिसी मेकिंग पर जो छात्र भी रह चुके हैं Kanak Dhanai जी, उस पर उन्होंने तमाम बातें की। और हम आपको Uttarakhand के और भी तमाम मुद्दों को लगातार आपके सामने रखते रहेंगे। ये ज़रूरी चीज़ें हैं, लोग अफेक्ट हो रहे हैं। और बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर से Kanak Dhanai जी कि आप The Lallantop पे आए और आपने तमाम चीज़ें शेयर की।
thank you, thank you. छोटी सी बात मैं ऐड करना चाहूँगा। जब मैं फाइनल ईयर में था, उसके बाद लगभग तीन चार महीने का मेरा इंटर्नशिप का समय था, तो मैंने भी एक बार Lallantop में अप्लाई किया था इंटर्नशिप के लिए, तो कुछ रिस्पॉन्स नहीं आया।
अच्छा,
ये बात आज आप लोग Lallantop का कैमरा इसलिए मैं बात रख रहा हूँ, अपनी मास्टर्स करने और अंडर ग्रेजुएशन के बीच में जो तीन महीने का समय था, आपके नोएडा ऑफिस में मैंने भी इंटर्नशिप के लिए, क्योंकि एक एक्सपोजर लेना था और मैं बहुत ज़्यादा प्रभावित था आपके जो मोबाइल पत्रकारिता है उससे। तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, thank you, thank you, thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया Kanak Dhanai जी बात करने के लिए।